नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 24 जून 2022। देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हमारे पास में इश्यूज़ हैं, उनकी बात करें तो पहला इशू रहेगा नॉर्थ ईस्ट में फ्लड्स को लेकर के। दूसरा इशू रहेगा कि कैसे हम हमारे ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियन और जो भी ऑफिशियल्स हैं जो कि पब्लिक मैनेजमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, उनकी वर्किंग को इफेक्टिव बना सकते हैं। तीसरा इशू रहेगा कि फर्टिलाइज़र पर हमारी डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है, कैसे हम उसको रैशनलाइज कर सकते हैं। चौथा इशू रहेगा लैंड डिग्रेडेशन इतना ज़्यादा हो चुका है तो उसको कैसे इम्प्रूव किया जाए और क्या हद तक अभी तक ज़मीन की क्वालिटी बिगड़ चुकी है। तो ये चार इश्यूज़ हैं, इनको हम देखेंगे one by one. First article है सेम सफरिंग। देखो, एक तरफ तो Assam में महाराष्ट्र के शिवसेना के जो एम एल एज है वो जा कर के रुके हुए हैं, तो ज़्यादातर हाईलाइट इस चीज़ इस चीज़ को मिल रही है। पर दूसरी तरफ नॉर्थ ईस्ट के जो लोग हैं वो Brahmputra, बराक और इनकी ट्रिब्यूटरीज जो रिवर्स हैं उनमें लगातार बाढ़ आने की वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना कर रहे हैं। लगभग 100 लोगों की डेथ हो चुकी है। Assam के 35 डिस्ट्रिक्ट्स में से 30 तो ऑलरेडी फ्लड्स के वजह से पानी में डूबे हुए हैं। पूरी ज्योग्राफी बहुत बुरे हाल से गुजर रही है अगर नॉर्थ ईस्ट की हम बात करें। सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से रिलीफ ऑपरेशन कंडक्ट किए, बट जिस तरीके से फ्लड्स आ रही है वो सारे रिलीफ ऑपरेशंस फेल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसी के बीच में Assam के चीफ मिनिस्टर हिमंता बिस्वा शर्मा ने ये कहा कि एक बार ये फ्लड थोड़ी सी कंट्रोल में आ जाए, रुक जाए, ठीक है, रिवर अपने कोर्स को थोड़ा रिसीड कर ले, जो पानी फैला हुआ है थोड़ा कम हो जाए, फिर उसके बाद में हम परमानेंट सॉल्यूशन पे काम करेंगे। तो भाई बात ऐसी है, पिछली साल भी ऐसी ही बात कही गई थी। इवन 2020 में जब बीजेपी की गवर्नमेंट वहाँ पे थी, उस टाइम पे चीफ मिनिस्टर थे सर्बानंद सोनोवाल, उन्होंने भी एग्जैक्टली यही बात कही और बोले कही हुई बात पर आप अभी तक तो चले नहीं हो, तो ऐसे में वहाँ के लोगों के बारे में कम से कम सोचो और एक्शन लो। देखो, अगर हम पिछले 50 सालों की बात करें तो Assam में Brahmputra रिवर के की वजह से जो फ्लड्स आती हैं उनको कंट्रोल करने के लिए एम्बैंकमेंट पर ज़्यादा मतलब एक तरीके से डिपेंडेंसी शो की है। इसका मतलब कि रिवर के दोनों तरफ दीवारें बनवा दी इस तरीके की, या फिर यूँ मानो इस तरीके की दीवारें बनाई हुई है, यूँ स्लांटेड दीवारें, ठीक है, जिससे कि रिवर जो है इस दीवारों के पाथ को फॉलो करती हुई चले। मतलब 50 सालों से आप ये काम कर रहे हो, पर फिर भी हर बार Brahmputra रिवर में तेज़ बारिश की वजह से पानी का फ्लो बढ़ जाता है और आसपास का जो एम्बैंकमेंट वाला एरिया है वो टूट जाता है।
फिर आप कहते हो कि जी वो थोड़ा सा डैमेज हो गया था ज़्यादा पानी की वजह से, तो इसमें एक रिपोर्ट निकल के आती है, वो ये कि पिछले कई दशकों से ये जो एम्बैंकमेंट आपने किया, ये जो दीवारें बनवाई है आपने रिवर की दोनों शोर्स पे, वो बोला टाइम पे आपने रिपेयर ही नहीं किए, फ्लड को टैकल करने के लिए आपने पहले तैयारी नहीं की। और आज तो परिस्थिति ऐसी है कि क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी बन गया है, इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा पानी गिर रहा है और ये चीज़ स्टेट की हाइड्रोलॉजी को और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लिकेट कर देती है कि जब पहले थोड़ा पानी पड़ता था कंपैरेटिवली तो ही आप बाढ़ कंट्रोल नहीं कर रहे थे, तो अब तो एक्सट्रीम लेवल तक पहुंच रहा है फ्लड्स का लेवल। तो ऐसी परिस्थितियों में कई बार हम केरल की बात करते हैं, अब Assam की बात कर रहे हैं, तो इन चीज़ों को सीरियसली लेना चाहिए Assam फ्लड मैनेजमेंट सिस्टम को, और डेटाबेस को प्रॉपर मैनेज करते हुए इस डेटा को एनालाइज करने की ज़रूरत है कि किस टाइम पर किस लेवल तक पानी जा सकता है। ठीक है, पिछले 20 सालों की अगर बात करें ना, 2000 से लेकर के 2022, 22 साल हो गए यूँ मानो, तो बोला 1300 ऐसे केसेज आए हैं जब रिवर के इस एम्बैंकमेंट में कहीं ना कहीं टूट फूट की वजह से फ्लड्स बहुत ज़्यादा बढ़ के देखने को मिली हैं। 2020 अकेले में 2000 ऐसे टूट फूट की वजह से, डैमेज की वजह से लॉसेस हुए थे। और इस साल की बात करें तो लगभग 300 ऐसे इंसिडेंट्स आ चुके हैं जब इस तरीके की स्ट्रक्चर्स को डैमेज होते हुए देखा गया है, जो कि आपने फ्लड कंट्रोल के लिए मैनेज बना, बनाया हुआ है। Parliamentary standing committee on water resource, उन्होंने भी स्टेट गवर्नमेंट को एडवाइस किया था कि आपको फ्लड प्रोटेक्शन के लिए स्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत है। दूसरा, फ्लड आती है तो सॉइल इरोजन का भी इश्यू रहता है, उसको भी आप मैनेज करो। तीसरा, रिवर का जो बेड है, बॉटम जो है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा सिल्ट सेटल हो गया है, उसको क्लीन कराओ, डीसिल्टिंग कराओ। इससे क्या है कि रिवर का बेस जितना डीप होगा उतना ही रिवर कम फ्लड का वाटर जो है प्लेन्स में पहुंचाएगी। बस सीधी सी बात है, रिवर फ्लो हो रही है, इसके बॉटम में बहुत ज़्यादा सिल्टिंग हो रही है, तो पानी तो क्या है ज़्यादा वॉल्यूम में आएगा तो फैलेगा चारों तरफ, तो क्यों ना आप इस बॉटम वाली सिल्टिंग को डीसिल्ट करवा दो, क्लीनिंग करवा दो। इन चीज़ों के लिए parliamentary standing committee on water resource ने पहले से रिकमेंडेशन दे रखी है, पर गवर्नमेंट ने इन सारी चीज़ों को टू डू लिस्ट में डाल रखा है कि हाँ जी करेंगे, पर अभी तक पिछले दो सालों में तो फ्लड्स को कंट्रोल करने के लिए प्रॉपर काम नहीं किया गया, क्योंकि पहले जो बजटरी एलोकेशन हुआ करता था वो भी अब कम हो गया है फ्लड कंट्रोल की अगर हम बात करें। अभी जून महीने की बात की जाए तो Assam की हिस्ट्री में शुरुआती तीन हफ्तों में इतनी बारिश हुई है जून महीने में जितनी पहले कभी हुई नहीं, मतलब पहले हुई है ना उसका जस्ट डबल रेनफॉल रिसीव हुआ है। इसके आगे स्टेट में रेनफॉल की बात करें तो मार्च मई के बीच में भी लगभग 62% एक्स्ट्रा आपको वहाँ पर रेनफॉल रिसीव हो चुका था। तो जून में मानसून का सीजन स्टार्ट हो जाता है तो तब और मिल गया। इसके साथ में एक और प्रॉब्लम आती है कि रिवर फ्लो जब ज़्यादा होता है, सॉइल इरोजन का ये तो इशू है ही, साथ में आसपास में जो वेटलैंड्स हैं, जो नम भूमियाँ हैं, जहाँ पर पानी कम से कम छः मीटर डेप्थ तक को रहता है और वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो वो भी डैमेज हो जाता है। तो आज जहाँ पर हम बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने की बात करते हैं उसको भी बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है। फिर आ जाओ सिटीज़ में, गुवाहाटी जिसको हंड्रेड स्मार्ट सिटीज़ में से एक सिटी का कंसिडरेशन मिला हुआ है, टारगेट है 2025 तक स्मार्ट सिटी के तौर पे डेवलप करना। हो क्या रहा है वहाँ पर? वेटलैंड डैमेज हो रही है, सीवर सिस्टम पूरा कोलैप्स हो गया, मतलब सीवर सिस्टम की गंदगी पूरी बाहर निकल के आ रही है, आराम से पूरी स्ट्रीट्स में घूम रही है वो गंदगी। और वाटर लॉगिंग का इशू, पानी जहाँ जहाँ पे खड्डे मिल रहे हैं वहाँ पर इकट्ठा होता चला जा रहा है, जो कि फिर बाद में बीमारियों का घर बनेगा। तो ऐसे में ये सीवर सिस्टम, वाटर लॉगिंग, इनको ठीक करने में तो देखो लगेगा टाइम, क्योंकि जब तक रिवर का फ्लो लेवल थोड़ा डाउन नहीं जाएगा तब तक तो ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होने से गई। फिलहाल जो ये है प्राइमरी बेसिस पे सिटीज़ में, टाउन्स में, विलेजेस में जो लोग रह रहे हैं उनको असिस्टेंस दो, उनको प्रोटेक्ट करो। फिर जैसे जैसे फ्लड का लेवल डाउन जाए उसके हिसाब से फिर आप उसको इम्प्रूव करो, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर इश्यूज आ रहे हैं वो। इसके अलावा लोगों को सही स्थान पर पहुंचाओ, जानवरों को सही स्थान पर पहुंचाओ, ठीक है। और स्टेट गवर्नमेंट को इस चीज़ पर प्रोएक्टिवली काम करने की ज़रूरत है, नहीं तो ये हर साल का काम हो गया है कि हर बार मानसून में बाढ़ तो आएगी ही और उससे परेशानी तो होगी ही लोकल्स को, जो कि ठीक बात नहीं है, ठीक है। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कोई भी अपडेट PDF उसके लिए, ठीक है ना। या फिर सर्च कर लेना Gargi Classes UPSC, ओके, तो वहाँ पर ये कंटेंट आपको मिल जाता है। और वहाँ पर अगर मुझे कोई मैसेज भी डालना होता है तो मैं शॉर्ट टर्म में वहाँ पर डाल देता हूँ, जिससे कि फिर आपको अपडेट मिल जाए, कोई इंतज़ार ना करना पड़े। क्योंकि कई बार क्या होता है कि वीडियो डालने में लेट हो जाता हूँ या फिर किसी वजह से अगर कहीं बिज़ी हो जाता हूँ तो वो इशू थोड़ा आपको समझना होगा, ठीक है ना। तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लो। खैर नेक्स्ट आर्टिकल है how to train a Karmayogi. Article को लिखा है ओपी अग्रवाल और नित्या कौशिक जी ने। इनका ये कहना है कि इंडियन गवर्नमेंट ने मिशन कर्मयोगी प्रोग्राम जो था वो लॉन्च किया रिसेंटली। इसमें काम क्या है कि सिविल सर्विस कैपेसिटीज़ को हमें इम्प्रूव करना, और इसके लिए देखो वर्ल्ड बैंक से लगभग 47 मिलियन डॉलर्स की असिस्टेंस मिली है। ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज जो पब्लिक मैनेजमेंट है ये कोई ब्यूरोक्रेट्स का ही काम नहीं रह जाता है। आप ये देखो कि जहाँ पर पॉलिटिशियन है, जहाँ पर ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनके साथ में जो दूसरे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के जो इंडिविजुअल्स हैं जो कि अपना काम करते हैं, जिनको हम बोलते हैं फ्रंट वर्कर्स, ठीक है, तो उनका भी कंट्रीब्यूशन इक्वली इंपॉर्टेंट होता है। तो ये जो मिशन कर, मिशन कर्मयोगी जो लॉन्च हुआ है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है हमारे एडमिनिस्ट्रेशन, हमारी सिविल सर्विसेज, हमारी पब्लिक सर्विसेज को इम्प्रूव करने में। ये चीज़ जब नरेंद्र मोदी चीफ मिनिस्टर थे गुजरात के, तब उन्होंने वहाँ पर चिंतन शिविर के तौर पे लॉन्च किया था। उसका रिजल्ट ये रहा था कि ब्यूरोक्रेट्स और जो मिनिस्टर्स थे या पॉलिटिशियंस थे, उन्होंने जब पॉलिसी फॉर्मुलेट की तो उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले। उन्नीस सौ पिचासी से पहले तो क्या होता था कि जो भी सिविल सर्विसेज में इंडक्ट होता था एग्ज़ाम क्रैक करने के बाद में, उनको केवल दो साल की ट्रेनिंग मिलती थी, ठीक है। और जो लोअर लोअर सिविल सर्विसेज है, जो अदर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं या गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, उनको कोई ट्रेनिंग ही नहीं दी जाती थी, सीधी नौकरी पे उतार दिया जाता था। फिर उन्नीस सौ पिचासी से शुरुआत हुई कि बोला दो साल का इंडक्शन ट्रेनिंग एनफ नहीं है, थोड़ा सा ज़्यादा एफर्ट लगाने की ज़रूरत है। तो आईएएस ऑफिसर्स के लिए क्या प्रोविज़न रख दिए गए कि आपको एक साल में सात सात दिन की ट्रेनिंग लेनी होगी, जिससे कि आप अपने आप को पब्लिक के साथ इंटरेक्ट करा सको, लेटेस्ट चीज़ों के साथ अपडेट करवा सको। दूसरा, चार हफ्तों की एक पीरियोडिक ट्रेनिंग भी कंडक्ट कराई जाती है। चार हफ्तों का मतलब एक महीने की होगी वो, तो एक महीने की पीरियोडिक ट्रेनिंग भी कराई जाती है। उस ट्रेनिंग का फिर वो अपने एक्टिविटीज़ जो भी उनको फंक्शन करना होता है पब्लिक डोमेन में, उसमें उनका रिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। इसका मतलब ट्रेनिंग है उसको इंपॉर्टेंस देनी शुरू हुई उन्नीस सौ पचासी के बाद से अभी तक की बात करें। फिर टू थाउजेंड्स की बात करें, इसका मतलब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हम एंटर हो गए, तो गवर्नमेंट ने year long professional programme start किए पब्लिक पॉलिसी में। इसका मतलब क्या हो गया कि अलग अलग हमारे जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, for exam example I M Bengaluru, I M Ahmedabad, M D I Gurgaon, TERI university, यहाँ पर जो पब्लिक ऑफिशियल्स हैं इनको ट्रेनिंग दिलानी शुरू कर दी एक एक साल की, जिससे कि उनकी परफॉर्मेंस और इम्प्रूव हुआ, इम्प्रूव होकर के निकले। इसके अलावा गवर्नमेंट ने और क्या किया है, मिड करियर ट्रेनिंग की फैसिलिटी भी तैयार की है आईएएस ऑफिसर्स के लिए कि भाई एक एक फेज़ के बाद में, दो साल तीन साल के बाद में, शुरुआत में तो इंडक्शन ट्रेनिंग होती है ही, जिसको फेज़ वन और फेज़ सेकंड ट्रेनिंग बोला जाता है। उसके अलावा फेज़ थर्ड, फेज़ फोर्थ और फेज़ फिफ्थ, इस तरीके के प्रोग्राम भी तैयार कर दिए हैं जो कि करियर के डिफरेंट डिफरेंट पड़ावों पर उनको लेना होगा। जैसे मान लो शुरुआत में ट्रेनिंग ले ली फेज़ फर्स्ट और फेज़ सेकंड की, फिर उसके बाद में वो ट्रेनिंग लेंगे मान लो चार साल बाद में, फिर उसके बाद में पाँच साल बाद में एक और ट्रेनिंग होगी। ऐसे क्या है, कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ को लेकर के उनकी ट्रेनिंग होती रहेगी, तो उस ट्रेनिंग का बेनिफिट उनकी फंक्शनिंग और उनकी एक्टिविटीज़ में देखने को मिलता है। तो पॉइंट यहाँ पर क्या आ रहा है कि सीनियर लेवल पे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं या सिविल सर्वेंट्स हैं, इनकी ट्रेनिंग पर गवर्नमेंट ने अच्छी अटेंशन दी।
अब ज़रूरत है कि कैपेसिटी बिल्डिंग की हम बात कर रहे हैं, हम कैसे भी करके हमारी सिविल सर्विसेज को एफिशिएंट बनाना चाहते हैं, लोगों के लिए जो पब्लिक मैनेजमेंट है उसको हम इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो हमें जो पॉलिसी मेकर्स में पॉलिटिशियन का रोल है ना, उनको भी हमें ट्रेनिंग टाइम टू टाइम दिलवा देनी चाहिए। इससे क्या होगा कि फ्यूचर में आने वाले चैलेंजेस को रियल टाइम पे हम अंडरस्टैंड करते हुए उनको हैंडल कर पाएंगे। ठीक है, तो ऐसे में डेमोक्रेसी जैसे जैसे मैच्योर होती है उसमें इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स का रोल भी प्रोएक्टिव होना ज़रूरी है, जहां पर वो लोगों से सीधा जाकर के डील करें। अगर एक इंडिविजुअल पुराने सोच के साथ ही चलेगा तो आज के टाइम पर वो आउटडेटेड हो जाएगा, लोग उसको डिस्कार्ड कर देंगे, तो उसकी भी रेलेवेंस खत्म हो जाएगी उस पॉलिटिकल लीडर की। जैसे एक छोटी सी बात है कि आज अगर कोई भी इशू अगर आता है और आप ट्वीट कर देते हो कि पर्टिकुलर मिनिस्ट्री को कि क्या कि जी मेरे साथ ये ये प्रॉब्लम हो रही है, और आपकी बात एकदम जेन्युइन है और इशू वाकई में बहुत लार्जर पब्लिक डोमेन को इशू डोमेन को रिप्रेजेंट करने वाला है, तो गवर्नमेंट वहाँ पर आपको दो से तीन दिन में आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ आपको अप्रोच कर लेगी। ठीक है, तो वो चीज़ क्या होती है कि आप टेक्नो फ्रेंडली हो रहे हो, आप नए एनवायरनमेंट के साथ में अपने आप को डेवलप कर रहे हो। वो चीज़ें कब होती हैं? जब आपको टाइम टू टाइम ट्रेनिंग मिले, जब आप फॉरवर्ड लुकिंग बन जाते हो। तो पॉलिटिशियन की ट्रेनिंग होनी ज़रूरी है। फिर कैपेसिटी बिल्डिंग की बात आए तो कुछ तो एक्सपर्ट्स होते हैं अपने डोमेन के और कुछ होते हैं जो जनरलिस्ट होते हैं, जो कि टॉप लेवल पे बैठ करके अलग अलग एक्सपर्ट्स को अपने साथ में लेकर के काम करते हैं। ठीक है, तो पॉलिसी मेकिंग अपने आप में एक कॉम्प्लेक्स इशू बन जाता है। आप भी जानते हो कि कहाँ पर तो हमें डॉक्टर से डील करना है, हेल्थ इशू है, कहीं पर कोई टेक्निकल इशू है, कहीं पर कोई स्पेस से रिलेटेड इशू है, अलग अलग सेगमेंट्स में हमें काम करने होते हैं। तो जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं उनको इंटर डिपार्टमेंटल या फिर इंटर कहते हैं इंटर डिसिप्लिनरी ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होती है। इसके लिए डेटा अवेलेबल भी होना चाहिए, डेटा को एनालाइज करना भी आना चाहिए। तो डिसीजन मेकिंग में स्टार्ट्स का एक इंपॉर्टेंट रोल आता है, तो स्टार्ट्स के लिए भी अपग्रेडेशन करना ज़रूरी हो जाता है हर एक इंडिविजुअल को। तो ऐसे में पॉलिटिकल लीडर्स हो, ब्यूरोक्रेट्स हो, इनकी तो कैपेसिटी बिल्डिंग होनी चाहिए। फिर बात आती है कि पॉलिसी मेकिंग के बाद में पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन, और पॉलिसी इंप्लीमेंट कौन करता है? फ्रंट लाइन वर्कर्स। इनका रोल बहुत क्रिटिकल होता है, जैसे पुलिस कांस्टेबल, पटवारी, ग्राम सेवक, ग्राम सेवक जिसको हम डेवलपमेंट ऑफिसर भी बोलते हैं, village development officer, front line front line clerks हो गए, ऑफिस पियोन्स हो गए, पोस्टमैन, जो कि सीधा पब्लिक से मैक्सिमम डीलिंग इनकी रहती है। इनको भी रिकॉग्नाइज करना ज़रूरी है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट मेंबर्स हैं पब्लिक मैनेजमेंट सिस्टम के। अगर हम इनको इग्नोर करते हैं, ध्यान नहीं देते हैं, तो ये अच्छे से परफॉर्म नहीं करेंगे। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग बहुत ज़रूरी है, मोरल बूस्टर बहुत ज़रूरी है। इनके भी दिमाग में ये जो फ्रंट वर्कर्स होते हैं इनको भी एक कॉन्फिडेंस मिलना चाहिए, इस पर्टिकुलर सेगमेंट को भी, जिस तरीके से ब्यूरोक्रेट्स को मिलता है, जिस तरीके से पॉलिटिशियन को मिलता है। तो 2004 में ये बताते हैं राइटर्स कि हमने एक जॉइंट सेक्रेटरी, जब हम इन दोनों में से एक बंदा जो था वो जॉइंट सेक्रेटरी थे training in union department of personnel and training के अंडर में जॉइंट सेक्रेटरी थे। तो इन्होंने बोला हमने तीन दिन का एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करवाया सतारा महाराष्ट्र में, सतारा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, और उसमें हमने सफाई कर्मचारियों को बुलाया। आप देखोगे कि सफाई कर्मचारी जो आए उसमें लगभग 600 सैनिटेशन वर्कर्स ने पार्टिसिपेट किया। उन्होंने उनका हेल्थ चेकअप भी करवाया, उनकी प्रॉब्लम जो थी उनको सुना भी गया, उनको सॉर्ट आउट भी किया गया। एजुकेशन में कैसे हम इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं उन लोगों को हेल्प दे करके, ये वो बोले सारे चीज़ों से हमने उनसे बातचीत करी। उन लोगों को इतना अच्छा लगा कि गवर्नमेंट हमें रिकॉग्नाइज कर रही है। ये तरीका होता है कॉरपोरेट वर्ल्ड का। आज जब से हमने एलपीजी पॉलिसी अडॉप्ट की है तब से गवर्नमेंट फैसिलिटेटर का काम कर रही है। और नोलन कमेटी की रिकमेंडेशन एक बार जरूर पढ़ लेना आप, नोलन कमेटी, ठीक है। नोलन कमेटी बेसिकली स्टैब्लिश की थी यूके में, और उसने एक सेवन प्रॉन्स्ड स्ट्रेटेजी दी थी कि कैसे एक पब्लिक ऑफिशियल को काम करने की ज़रूरत है आज के ज़माने में। जब से गवर्नमेंट ने अपने आप को रिसीड किया है, विड्रॉ किया है इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स में, जहां पर प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करना है, गवर्नमेंट केवल एक फैसिलिटेटर की तरह काम करेगी, वहां पर नॉलन कमेटी की रिकमेंडेशन बेसिस पे ये काम किए गए हैं कि उन्नीस सौ पिचासी से थोड़ा सा चेंजेस आए और दो हज़ार में आते आते गवर्नमेंट ने अपने ऑफिशियल्स को इस तरीके से ट्रेनिंग दिलाई जिससे कि वो लोगों की ज़रूरतों को समझें। ठीक है, वो पुराना टाइम जा चुका है जब पुलिस ऑफिस, पुलिस स्टेट था, हम वेलफेयर स्टेट की बात कर रहे हैं, और वेलफेयर स्टेट में भी लिबरल पॉइंट ऑफ व्यू से, जहाँ पर एक इंडिविजुअल अपने इंडिविजुअल लेवल पर खुद का डेवलपमेंट करना चाहे तो उसको सपोर्ट दिया जाए। तो ऐसी परिस्थितियों में एक एक इंडिविजुअल इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बोले सतारा में हमने ये जो गेट टुगेदर ऑर्गेनाइज की ना, तो हमें इतना अच्छा आउटकम मिला कि उनके एटीट्यूड में इतना चेंज मिला, वो हमें बहुत ही बेनिफिट दे गया। कैसे? बोला हम लोग सतारा में गए फिर से ऐसे ही विजिट करने, तो पता पड़ा एक विमेन एम्प्लॉय ने हमें जवाब दिया कि भाई आप कैसे काम कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो। तो उन्होंने जवाब दिया, बोला सिटी को क्लीन करना हमारी ड्यूटी नहीं है, सिटी को क्लीन रखना हमारी ड्यूटी है। तो ये अपने आप में आप देखो कि सस्टेनेबिलिटी की बात की जा रही है कि एक बार साफ करके छोड़ना नहीं है, लगातार साफ रखना है हमारे हमें सिटी को। ऐसे में जो गवर्नमेंट वर्कर्स हैं उनका जो कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, बोला उसका बेनिफिट हमेशा हमें रिटर्न में मिलता है। तो ट्रेनिंग एक की है इंडिविजुअल के एटीट्यूड को चेंज करने की। फिर बात आती है, देखो हमारे पास में नॉलेज की कोई कमी नहीं है, हमारे पास में ट्रेनिंग देने के लिए इंस्टीट्यूशंस की कमी नहीं है, पर सवाल ये है कि उन इंस्टीट्यूशंस को प्रॉपरली यूटिलाइज किया जाए। तो ये जो वर्ल्ड बैंक ने पैसा दिया है और गवर्नमेंट खुद अपनी तरफ से पैसा इन्वेस्ट कर रही है, तो वो कोई नए इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश करने के लिए ज़रूरत नहीं है। हमें ज़रूरत है कि हाई क्वालिटी ट्रेनिंग दे दी जाए।
एक प्रॉपर मैनर में टीचिंग स्किल्स डेवलप की जाए लोगों में, जिससे कि वो अपनी बातों को अपने कॉलीग्स तक डिलीवर कर सकें, जो जूनियर्स हैं उनको सिखा सकें, जूनियर्स के बिहेवियर को समझ करके सीनियर्स एक्शन ले, जिससे कि जो करेक्टिव अप्रोच होनी चाहिए वो करेक्शंस लाए जा सकें। यहाँ पर ज़रूरत है कि स्टैंडर्ड क्लासरूम लेक्चर ना बना करके आप ये कर लो कि अप्रोप्रिएट रिक्वायरमेंट क्या है किसी भी ग्रुप को ट्रेनिंग की, वो ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट को रिकॉग्नाइज करो और उनको ट्रेनिंग दे दो, उससे ही हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलने शुरू हो जाएंगे। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कर्मयोगियों को कैसे एफिशिएंटली हम वर्किंग में ला सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है The Fertiliser Pinch. आर्टिकल को लिखा है जी रवि प्रसाद और हरीश दामोदरन जी ने। इनका ये कहना है कि हमारे देश में जितने एरिया पे एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ होती है उतनी शायद ही किसी दूसरे कंट्री में होती है। 2019 में एक सौ उनहत्तर पॉइंट तीन मिलियन हेक्टेयर ज़मीन पर खेती हुई, जो कि यूएसए में जितनी होती है उससे कई ज़्यादा है, मतलब कुछ ज़्यादा है, कई ज़्यादा तो कैसे कह सकते हैं। यूएसए में कितनी है 160.4 मिलियन हेक्टेयर, चाइना में कितनी है 135.7, रशिया में भी कम है, ब्राज़ील में भी कम है। इसके पीछे कारण क्या है? एक तो हिमालय से आने वाली बारहमासी रिवर्स, क्योंकि ग्लेशियर पिघलते हैं, पानी लगातार आता रहता है। साथ में रेनफॉल हमें रिसीव होता है एवरेज 1200 mm, इसका मतलब 120 सेंटीमीटर रेनफॉल रिसीव होता है, जो कि इन बाकी कंट्रीज़ के कंपैरिजन में बहुत अच्छा है। रशिया में 475 mm रिसीव होता है एनुअली, चाइना में 650, यूएसए में 750। तो आप देख लो मानसून भी हमारे कितना बेनिफिट दे जाता है। इसी का रिजल्ट है कि हमारे यहाँ पर खेती की ज़मीन की कमी नहीं है, क्योंकि पेरेनियल रिवर अपने साथ में फर्टाइल सॉइल भी लेकर के आती है, पानी अवेलेबल होता है, बरसात का पानी अवेलेबल है। तो इसी वजह से हमारे यहाँ पर 3000 साल से भी ज़्यादा सालों से खेती लगातार हो रही है और उसमें अपग्रेड ही होता चला जा रहा है, डाउनग्रेड तो हम नहीं हो रहे हैं। दूसरा पॉइंट कि जितना हम यहाँ पर खेती कर रहे हैं उतनी हमारी डिपेंडेंसी है मिनरल फर्टिलाइजर्स पे, और मिनरल फर्टिलाइजर्स जो है वो हम ज़्यादातर इंपोर्ट करते हैं। जैसे अगर हम 2021-22 की बात करें, जो फिस्कल ईयर अभी गया है, उसमें हमने लगभग 10.16 मिलियन टन यूरिया इंपोर्ट किया। डीएपी डाई अमोनियम फॉस्फेट हमने इंपोर्ट किया 5.86 मिलियन टन, और म्यूरिएट ऑफ पोटाश ये हमने इंपोर्ट किया 2.91 मिलियन टन। ओवरऑल देखें तो जो हमारा फर्टिलाइज़र इंपोर्ट किया गया था उसका कितना दाम हमने पे किया, 12.77 बिलियन डॉलर्स, जो कि अभी तक में जितना भी फर्टिलाइज़र हमने इंपोर्ट किया है उसका हाईएस्ट पेमेंट है। तो ये तो इम्पोर्टेड फर्टिलाइज़र था जो कि बन के हमने ख़रीदा। अब बात आ जाती है कि ये तो पिक्चर इनकम्प्लीट है, थोड़ा सा हमें डोमेस्टिक प्रोडक्शन को भी समझना होगा। जैसे कि हमारे यहाँ पर 25.07 मिलियन टन जो है यूरिया प्रोड्यूस हुई 2021-22 में, डीएपी 4.22 मिलियन टन और कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर जो थे उनमें 8.33 मिलियन टन का प्रोडक्शन रहा 2021-22 में, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, सल्फर इनके अलग अलग रेशियोज में मिक्स करके फर्टिलाइज़र तैयार किए जाते हैं। और 5.33 मिलियन टन हमने प्रोड्यूस किया सिंगल सुपर फॉस्फेट। ठीक है, इस तरीके से आप देखो कि ये हमारा डोमेस्टिक प्रोडक्शन भी हुआ। अब डोमेस्टिक प्रोडक्शन के लिए आपको क्या है, रॉ मटेरियल तो चाहिए ना, तो रॉ मटेरियल भी हम भाई साहब इंपोर्ट ही करते हैं, या तो इंटरमीडिएट प्रोडक्ट या फिर रॉ मटेरियल, थोड़ा बहुत फिनिश प्रोडक्ट जिसको हमने फाइनल टच दिया, या फिर बिल्कुल कच्चा माल। बोला इनको भी हमने प्रोड्यूस किया है ना इतना प्रोडक्शन डोमेस्टिक, तो बोलो वो भी इंपोर्ट पे डिपेंडेंट है, इसका मतलब हमने पेमेंट अच्छा खासा किया है। फिर बात आती है फर्टिलाइज़र के प्रोडक्शन के लिए दूसरे इनपुट्स की। फॉर एग्जांपल यूरिया, हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा फर्टिलाइज़र जो कंज्यूम होता है वो यूरिया होता है। तो यूरिया को प्रोड्यूस करने के लिए ज़रूरत होती है लिक्विफाइड नेचुरल गैस। तो बोला हमने 2021-22 में लगभग 23.42 मिलियन टन एलएनजी इंपोर्ट की, जिसका पैसा हमने पे किया 13.47 बिलियन डॉलर्स। इसका मतलब क्या हो गया कि हमने एलएनजी इंपोर्ट जो किया है उसके बाद में जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन हुआ है बोला वो भी हमें एक ऐड करने की ज़रूरत है। फिर बात कर लो जो एलएनजी इंपोर्ट हुआ है उसकी वर्थ कितनी गई है, लगभग 5.5 बिलियन डॉलर्स। अलग अलग सेगमेंट्स में काम लेना। ओवरऑल ये वाला पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ऊपर तक पॉइंट क्या आ रहा है, डोमेस्टिक प्रोडक्शन भी हल्के में मत लो, हमने इंपोर्ट ही किया है मटेरियल। फिर आ जाओ डीएपी की हम बात करें तो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम डीएपी में इंटरमीडिएट केमिकल्स या फिर रॉ मटेरियल बाहर से मंगाते हैं। फॉर एग्जांपल फॉस्फोरिक एसिड या फिर अमोनिया हमें बाहर से ही मंगवाना पड़ता है, हमारे यहाँ पर इतना प्रोडक्शन नहीं है। इसके अलावा अगर देखें तो जो हम कुछ और प्रोड्यूस करना चाहें जैसे सल्फ्यूरिक एसिड बेस्ड, तो उस पर की भी हमें सल्फर इंपोर्ट करना पड़ता है। तो रॉक फॉस्फेट हो गई, सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, इन सबको हमें इंपोर्ट करके फिर बाद में फर्टिलाइज़र हम प्रोड्यूस कर पाते हैं। ओवरऑल इंपोर्ट डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है। अब हम बात कर लेते हैं कि हम किस कंट्री से कितना इंपोर्ट करते हैं, कितना क्या करते हैं। तो इंपोर्ट जो करते हैं, जो भी क्या fertiliser finished, fertiliser raw material, intermediate material, इन सबको मिला लो, कितना अमाउंट हम पे कर चुके हैं, 24.3 बिलियन डॉलर्स का पेमेंट हो चुका है 2021-22 में। बात ऐसी है कि हमारे यहाँ पर केवल यही लागत नहीं आती है कि आपने इंपोर्ट किया, पैसे दे दिए, दैट्स इट. नो, दूसरी ये लागत आपको पता होनी चाहिए जो हम बार बार बात करते हैं, सब्सिडी। गवर्नमेंट को खर्च करना पड़ता है ना, लोड तो अल्टीमेटली गवर्नमेंट को बियर करना पड़ रहा है, एक्सचेकर जिसको बोलते हैं। तो दो कॉस्ट में से एक तो हम फॉरेन एक्सचेंज जो बाहर भेजते हैं जिससे कि हम इंपोर्ट कर सकते हैं, उसमें यूरिया के लिए हम पेमेंट किस किस को करते हैं, चाइना, ओमान, यूएई और इजिप्ट को।
डीएपी के लिए हम पेमेंट करते हैं चाइना, सऊदी अरब और मोरक्को को। म्यूरेट ऑफ पोटास के लिए हम पेमेंट करते हैं बेलारूस, कनाडा, रशिया, इसराइल और जॉर्डन को। इसके अलावा एलएनजी के लिए हम पेमेंट करते हैं कतर, यूएस, यूएई, नाइजीरिया को। इसके अलावा फॉस्फोरिक एसिड के लिए हम पेमेंट करते हैं मोरक्को, जॉर्डन, सेनेगल, ट्यूनीशिया, इन कंट्रीज़ को। फिर अमोनिया के लिए हम पेमेंट करते हैं सऊदी अरब और कतर को। इसके अलावा रॉक फॉस्फेट के लिए पेमेंट हमारा जाता है कहाँ पर, Jordan, Morocco, Egypt and Togo. तो आप देख लो इतना कुछ इंपोर्ट करते हैं, इतना रुपया तो जाता है बाहर। पहला पॉइंट। अब आ जाओ दूसरी कॉस्ट पे। अब ये फर्टिलाइज़र खरीद लिया सरकार ने तो फार्मर्स को क्या उसी रेट पे बेचा जाता है क्या? नहीं, सरकार खुद बियर करती है खर्चा। उसका खर्चा और आ गया कितना सब्सिडी का, बीस पॉइंट छः बिलियन डॉलर का। मिला लो जी, पचास बिलियन डॉलर के लगभग खर्चा हो जाता है हर साल फर्टिलाइज़र पे। और दूसरी तरफ अगर देखें तो आज की जो परिस्थिति है वो ये कि ग्लोबल प्राइसेस यूरिया के, डीएपी के, एमओपी के, फॉस्फोरिक एसिड के, अमोनिया के, इन सब के दो से ढाई गुना बढ़ चुके हैं। तो ऐसी परिस्थितियों में आप देख सकते हो कि कितना लोड है हमारे ऊपर। कल हमने देखा था ना, कल परसों जो एक्सप्लेन पेज था कि किस तरीके से करंट अकाउंट डेफिसिट हमारा बढ़ा है, उसके पीछे ये इंपोर्ट अपने आप में है, क्योंकि हम ये इंपोर्ट कर रहे हैं, ये क्या है, माल ही तो आ रहा है, गुड ही तो आ रहा है। तो ऐसे में हमें क्या पे करना पड़ता है, फॉरेन एक्सचेंज पे, मतलब डॉलर्स में या किसी और इंटरनेशनल करेंसी में हमें पे करना पड़ता है। इस वजह से फॉरेक्स है वो भी डिक्लाइन कर रहा है। तो ऐसी परिस्थितियाँ क्या शो करती हैं कि हमें थोड़ा रैशनलाइज करने की ज़रूरत है, केमिकल फर्टिलाइज़र्स पे डिपेंडेंसी को थोड़ा रिड्यूस करने की ज़रूरत है। क्योंकि एक तो हम फर्टिलाइज़र इंपोर्ट तो कर ही रहे हैं, बाकी फर्टिलाइज़र जो, जो डोमेस्टिकली हम प्रोड्यूस कर रहे हैं उसका रॉ मटेरियल भी हम इंपोर्ट ही करते हैं। तो हमें क्या करने की ज़रूरत है, इस कंजम्पशन को रिड्यूस करने की ज़रूरत है। जो हाई एनालिसिस फर्टिलाइज़र हैं, पर्टिकुलरली यूरिया, डीएपी और एमओपी, इनको हाई एनालिसिस फर्टिलाइज़र बोला जाता है, इनके कंजम्पशन को हमें रिड्यूस करने की ज़रूरत है। तो क्या किया जाए, सबसे पहला काम कि ये जो फर्टिलाइज़र हम यूज़ कर रहे हैं ना, इन फर्टिलाइज़र के प्रोडक्शन में हमें नाइट्रिफिकेशन और यूरियस इनहिबिशन कंपोनेंट्स डालने की ज़रूरत है। इसका मतलब कि आप फर्टिलाइज़र को डेवलप करो तो उसमें ऐसे कंपोनेंट्स या कंपाउंड्स ऐड कर दो जिससे कि वो जो पिघलन है, वो जो मिक्स है मिट्टी के साथ में फर्टिलाइज़र की, उस स्पीड को आप स्लो डाउन कर दो। स्लो डाउन करने से क्या होगा, एक तो लंबे समय तक यूरिया जो है वो सप्लाई होता रहेगा, मतलब जल्दी से उसको मिक्स मत होने दो, ठीक है, थोड़ा सा डिले कर दो उसके मिक्स को। इससे क्या होगा, एक्सेस में यूरिया या फर्टिलाइज़र मिक्स नहीं होगा तो सॉइल का जो बिगड़ना है वो भी बच पाएगा और एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र भी फार्मर है वो अप्लाई नहीं करेगा। तो एक तो क्या करने की ज़रूरत है, स्लो डाउन करने की ज़रूरत है, इनहिबिशन कंपाउंड्स ऐड करने की ज़रूरत है इन फर्टिलाइज़र्स में, जिससे कि इन फर्टिलाइज़र्स का जल्दी से मिट्टी में मिलना पॉसिबल ना हो।
दूसरा इससे फ़ायदा क्या होगा कि नाइट्रिफिकेशन जो है वो कम हो पाएगा। आपको पता है कि यूरिया जैसे फर्टिलाइज़र को यूज़ करने की वजह से सॉइल नाइट्रिफिकेशन बहुत ज़्यादा है, नाइट्रोजन पॉल्यूशन हो रहा है। तो एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका ये बताया जा रहा है कि लिक्विड नैनो यूरिया की बात हमने ऑलरेडी कर ली कि जिसमें आप, इसके बारे में हमने एक्सप्लेन पेज पे डिस्कस किया था, एक बार आप स्क्रॉल करके और देख लेना प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में, जिसमें हमने ऑलरेडी देख लिया लिक्विड नैनो यूरिया कैसे काम करता है, कि जो ट्रेडिशनल या कन्वेंशनल यूरिया है ना उसके कंपैरिजन में बहुत कम लगती है और पत्तियों पर आप छिड़काव कर सकते हो पंप से और उसमें एब्जॉर्प्शन भी अच्छा होता है, तो सॉइल का भी बिगड़ना कम हो पाएगा इससे। तो बोला लिक्विड नैनो यूरिया हम यूज़ कर सकते हैं, तो पहला सॉल्यूशन। दूसरा ये कि जो एसएसपी है, ठीक है, इसकी इसमें कंटेंट की हम बात करें तो उसको भी रिड्यूस किया जा सकता है, ठीक है। जैसे हम देखें इसमें तो फॉस्फोरस का कंटेंट होता है इसमें 16% और सल्फर का कंटेंट होता है 11%, तो बोला इसको भी हम थोड़ा सा प्रमोट कर सकते हैं। कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर जिनमें एनपीके का अलग अलग रेशियो होता है, NPKS that means nitrogen, phosphorus, potash और सल्फर, इनका कॉम्बिनेशन बना करके जो हम फर्टिलाइजर बनाते हैं, बोलो वो हम ज़्यादा अच्छे कॉम्बिनेशन में बना करके बेचें तो इससे क्या होगा कि जो यूरिया पे डिपेंडेंसी है, डीएपी पे डिपेंडेंसी है, उसको हम रिड्यूस कर पाएंगे, क्योंकि एक ही जो फर्टिलाइज़र है वो सारे सारे जो भी न्यूट्रिएंट रिक्वायर्ड हैं वो सप्लाई कर देगा। डीएपी यूज़ को हमें रेस्ट्रिक्ट करने की ज़रूरत है, मेनली पैडी और वीट, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो भी खेती का पैटर्न है ना उसमें चावल और गेहूं को छोड़ कर के फॉस्फोरस कंटेंट की इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट बाकियों में नहीं है, तो डीएपी को हम इस तरीके से रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हो कि हमारा जो इंपोर्ट डिपेंडेंसी वो ऑलरेडी हम देख ही चुके हैं। फिर म्यूरेट ऑफ पोटास की बात करें तो बोला इसको भी हम ज़्यादातर इंपोर्टेड मटेरियल के बेसिस पे ही प्रोड्यूस करते हैं, तो इसको भी हम रिप्लेस कर सकते हैं या इसका भी रिडक्शन कर सकते हैं, क्या इसका यूज़ थोड़ा कम हो। तो क्या हो जी कि देखो, एक तो न्यूट्रिएंट यूज़ को एफिशिएंटली फोकस्ड मैनर में करना हो, भाई सीधी सी बात है, फर्टिलाइज़र कैसे मिक्स होता है मिट्टी में, पानी के साथ मिक्स होकर के, तो क्यों ना हम हमारे जो फर्टिलाइज़र हैं वो इस तरीके से तैयार करें, या तो ऑल्टरनेटिव तैयार कर लें कि भाई जो भी हमें फर्टिलाइज़र किसी भी मिट्टी के लिए रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से हम मिक्स करें। आपने नोटिस किया होगा कि पहले जो घरों पे पेंट होते थे ना, कलर पेंट जो हम करते थे, ठीक है, वो कैसे होते थे कलर पेंटिंग, वो होती थी कि पहले से फिक्स कलर था, वो खरीद के लाओ, मिक्स करो, कलर कर दो आप घरों के। आजकल क्या होता है, आपने नोटिस किया होगा कि वाइट बकेट, वाइट पेंट की बकेट खोली जाएगी और उसमें आप जो बताओगे ना कि हाँ जी हमें तो ये वाला शेड चाहिए कलर का, उस शेड के अकॉर्डिंग वो उसमें कलर मिक्स कर देगा, मशीन में बटन इनपुट डाल देगा और उसके हिसाब से एक केमिकल मिक्स होकर के वो कलर उस वाइट वाले में मिल जाएगा और उसको हम जैसे मिलाएंगे वो जो कलर हमें चाहिए था वो बन जाएगा। मतलब कंज्यूमर की डिमांड पे ये काम हुई कि नहीं, कंज्यूमर की डिमांड पे। तो एग्जैक्टली सॉइल हेल्थ कार्ड, इसके बेसिस पे ये पता कर ले कि किस सॉइल में किस न्यूट्रिएंट की कमी है, कौन सा एक्सेस में है, उसके हिसाब से फर्टिलाइज़र एप्लीकेशन की जाए तो कितना बेनिफिट हो सकता है। एक तो फालतू में जो वेस्टेज जाता है वो नहीं जाएगा, एक सॉइल पॉल्यूशन है उसको रोका जा पाएगा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात ये आती है फार्मर्स को कॉन्फिडेंस में लाना, उसके लिए कैंपेन चलाया जाए, उनको बताया जाए कि कितना फ़ायदा हो सकता है, कितने सस्ते में आप अपने खेतों में जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है उसको बढ़ा सकते हो, कितना आप एक पर्टिकुलर एरिया में जहाँ पर ढाई बैग्स आप यूरिया के अप्लाई करते हो वहाँ पर डेढ़ बैग्स अगर अप्लाई करोगे तो कितना बेनिफिट हो जाएगा। कम लागत में अच्छी उपज, क्या चाहिए किसानों को, यही तो चाहिए, पर उसके लिए उनमें अवेयरनेस लाने की भी ज़रूरत है। तो ये सोल्यूशन बहुत ही बढ़िया बताया है इधर कि कैसे हम फर्टिलाइज़र को रैशनल रैशनलाइज कर सकते हैं यूसेज की पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो। नेक्स्ट आर्टिकल है preparing soil for the future. देखो एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है। फूड सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है और किसी भी इकोनॉमी में फूड सिक्योरिटी है, लोगों को खाना टाइम पे मिलता है और अच्छा खाना मिलता है तो बोलो वो उस इकोनॉमी के डेवलपमेंट के लेवल को शो करता है। तो ऐसे में अगर हम लंबे समय तक सस्टेनेबल मैनर में फूड प्रोडक्शन की बात करने करें तो हमें कहीं ना कहीं सॉइल को कंजर्व करना ज़रूरी है। कारण कि जितना भी फूड प्रोडक्शन होता है उसका 95% फूड प्रोडक्शन तो सॉइल पे डिपेंडेंट है, बट आज के टाइम पे सॉइल हेल्थ जो है वो बहुत ज़्यादा डिटेरियोरेट हो चुकी है, बिगड़ चुकी है, उसको इम्प्रूव करना ज़रूरी है। सस्टेनेबिलिटी की अगर हम बात करें तो आज हमारी ज़रूरतें पूरी हो तो फ्यूचर जनरेशन्स को भी बिना किसी प्रॉब्लम के वो ज़रूरतें पूरी होती हुई दिखें। तो ऐसी परिस्थितियों में आज हमें समझना होगा कि सॉइल कितनी ज़्यादा डिग्रेड हो चुकी है, कैसे हम उसको रिक्लेम कर सकते हैं, कैसे उसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं। अगर देखा जाए तो धरती पर जितनी भी मिट्टी है उसका one third part already degrade हो चुका है, बिगड़ चुका है। 90% जो है वो डिग्रेड हो जाएगी अगर इसी तरीके से हम चलते जाएंगे 2050 आते आते। करेक्टिव एक्शन लेने ज़रूरी है। इसके लिए सॉइल डिग्रेडेशन की बात करें इंडिया में तो 145 मिलियन हेक्टेयर ज़मीन ऑलरेडी डिग्रेड हो चुकी है, जिसमें लैंड डिग्रेडेशन जो होता है, जैसे हमने ज़मीन को बिगाड़ दिया किसी भी वजह से, चाहे वो सेलेनाइजेशन हो, चाहे आपने माइनिंग की वजह से किया हो, कोई भी ऐसी एक्टिविटी, उसकी वजह से लगभग इंडिया में जितना सॉइल डिग्रेडेशन हुआ है उसका 30% तो उसी की वजह से है। ठीक है, इसके अलावा जो बायोलॉजिकल स्टेटस है वर्ल्ड ओवर ग्लोबली अगर देखा जाए तो 5670 मिलियन हेक्टेयर ज़मीन ऐसी है जिसका बायोलॉजिकल स्टेटस डिक्लाइन हो रहा है, क्योंकि जो माइक्रोब्स होते हैं ना, छोटे छोटे जीवाणु, छोटे छोटे कीड़े मकोड़े जो ज़मीन में होते हैं, ह्यूमस जो होती है वो कंटेंट लगातार डिक्लाइन कर रहा है, और अगर वो डिक्लाइन कर गया ना तो मिट्टी किसी काम की नहीं रहती है।
तो ऐसी परिस्थितियों में हमें उसको इम्प्रूव करना है। 1660 मिलियन हेक्टेयर, लगभग 29% ज़मीन जो है कौन सी, इस 5670 मिलियन हेक्टेयर का 1660 अगर निकालो तो 29% बन जाएगा। बोले ये ह्यूमन इंड्यूस्ड लैंड डिग्रेडेशन का वजह है, मतलब हमारी वजह से, हमारी एक्टिविटीज़ की वजह से, जैसे खुले में हमने गंदा पानी छोड़ दिया, पेड़ काट दिए, सॉइल इरोजन हो रहा है, बोले ये चीज़ें ठीक करने की ज़रूरत है। और ये रिपोर्ट पब्लिश की है फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन की, जो अभी लेटेस्ट रिपोर्ट आई जिसका नाम है state of land soil and water report, जिसमें ये चीज़ शो की गई है कि क्या हाल है ग्लोबल सॉइल का। तो एक ग्लोबल कोऑपरेटिव कलेक्टिव एफर्ट्स लाने की ज़रूरत है। ह्यूमन एक्टिविटीज़ जो भी कर रही हैं, जो भी सॉइल डिग्रेडेशन बढ़ा रही हैं, उनको हमें कंट्रोल करने की ज़रूरत है। फूड सिक्योरिटी हम चाह रहे हैं क्योंकि आज देखो पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा बढ़ रही है, एनवायरमेंटल डैमेज हम लगातार करते चले जा रहे हैं डेवलपमेंट के नाम पर, तो ऐसी परिस्थितियों में एक बैलेंस करना ज़रूरी है। वही बात अगेन मैं बोलूँगा कि डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट दोनों को साथ में पैरेलल लेके चलने की ज़रूरत है, क्योंकि नहीं तो डेवलपमेंट आपका चलेगा नहीं, है कि नहीं। तो हेल्दी और सस्टेनेबल फूड प्रोडक्शन सिस्टम हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि खाना नहीं होगा तो भुखमरी बढ़ेगी, तो फिर कैसे आप अपने आप को आप डेवलप्ड कहोगे। हमारी तो देखो एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें तो हमने हमेशा धरती को माता माना है, पूजा की है। हमारी कंट्री की जो सिविलाइजेशनल एथोज हैं उनमें हमें, हमने हमेशा पूजा की है धरती माता की। बोले ये चीज़ें हमने, हमें छोड़नी नहीं चाहिए। पर जिस तरीके की प्रोग्रेस की हम बात करते हैं, पॉपुलेशन हो गई, लगातार एक्सपेंस और एक्सपेंड, मतलब एक्सपेंशन हो रहा है एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में, फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड इनका यूज़ होना, इसकी वजह से मिट्टी डिग्रेड हो रही है और मिट्टी में पानी मिल करके फिर वाटर बॉडीज़ में चला जाता है वो पानी, तो पानी की भी बॉडीज़ जो रिवर्स हैं, लेक्स हैं, वो पॉल्यूट हो रही है, तो वहाँ पर एक्वेटिक लाइफ भी बर्बाद हो रही है। तो ओवरऑल देखा जाए तो फूड सिक्योरिटी अंडर थ्रेट है, इसको बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसी परिस्थितियों में अर्जेंट स्टेप्स लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। पॉलिसीज इस तरीके की होनी चाहिए जो कि सस्टेनेबल मैनर में फूड सिक्योरिटी इंश्योर कर सके। एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन ऐसे होना चाहिए जिसमें कि मिनिमम फर्टिलाइजर्स पे डिपेंडेंसी इंश्योर हो सके। देखो अभी एक बात कही जाए तो यहाँ पर रिपोर्ट्स अलग अलग हैं, जैसे कि a healthy planet for healthy children, ये United Nation Institute for Training and Research के द्वारा पब्लिश की गई रिपोर्ट है। इसके अलावा वर्ल्ड फ्यूचर काउंसिल ने भी अपनी तरफ से इस चीज़ को हाईलाइट किया है कि जहाँ जहाँ पर भी इन ऑर्गेनिक फार्मिंग प्रमोट हुई है, बोला वहाँ पर बहुत अच्छा काम हो रहा है, सस्ता भी काम होता चला जाता है। शुरुआत में तो महंगा पड़ता है, फिर उसके बाद में सस्ता होना शुरू हो जाता है और एनवायरनमेंट भी डिग्रेड नहीं होता। इसका बेस्ट एग्जाम्पल सिक्किम को बताया गया है कि दुनिया में पहला ऐसा स्टेट है जो कि fully organic agricultural agriculture practice पे डिपेंडेंट है और वर्ल्ड ओवर इसके जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है उनकी डिमांड भी है।
तो ऐसे में सॉइल को हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, ठीक है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की जो लेटेस्ट रिपोर्ट आई जिसका नाम हम बोल रहे हैं state of world's land and water resource, उसमें ये कहा है कि पोल्यूशन लगातार बढ़ता चला जा रहा है और जो रिक्वायरमेंट है हमारी पानी की इनकी ये भी बिगड़ती चली जा रही है। केमिकल की वजह से भी बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चरल पोल्यूशन क्रिएट हो रहा है, इंडस्ट्रियल केमिकल की वजह से आसपास में बहुत प्रॉब्लम हो रही है। कम से कम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की शुरुआत से लेकर अभी तक बात करें, शुरुआती बाईस साल की हम बात कर रहे हैं, इसमें बोला दो पॉइंट तीन बिलियन टन के लगभग आप मान के चलो कि इतना इंडस्ट्रियल केमिकल एनवायरनमेंट में रिलीज हो चुका है, जिसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम हो रही है। सॉइल डिग्रेडेशन, डिग्रेडेशन को कंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट अपने आप में हो जाता है इस केस में, ठीक है। तो देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तो देखो सॉइल हेल्थ कार्ड के सिस्टम चला रखे हैं कि किसी भी खेत की मिट्टी का हाल क्या है, क्या उनको रिक्वायरमेंट है फर्टिलाइज़र की, उसी के हिसाब से उनको फर्टिलाइज़र दिया जाए। इससे लगभग तेईस करोड़ फार्मर्स को बेनिफिट हो रहा है इंडिया में। बोला इसी तरीके की प्रैक्टिसेस को दूसरे कंट्रीज़ को भी लर्न करने की ज़रूरत है। साथ में छब्बीस मिलियन हेक्टेयर ज़मीन जो है उसको हम रिक्लेम कर लेंगे, जो कि ऑलरेडी डिग्रेडेड है दो हज़ार तीस आते आते हैं। इसके अलावा नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल ने दो हज़ार सत्रह में अपनी तरफ से ये भी बोला कि केमिकल फर्टिलाइज़र के यूसेज को रिड्यूस करने में भी हमें बहुत बेनिफिट मिलेगा। जैसे ही हम इन सॉइल हेल्थ कार्ड के बेसिस पे प्रॉपर लेबोरेटरी में ले जाएं, टेस्टिंग कराएं सॉइल की, पता पड़े कि कौन से न्यूट्रिएंट की कमी है, कौन सा ज़्यादा है, उसके हिसाब से वहाँ पर, वहाँ पर आप फर्टिलाइज़र अप्लाई करो। तो ऐसे में एक्सेस में खर्चा भी नहीं होगा, फ़ायदा भी होगा। ऑर्गेनिक फार्मिंग को भी इफेक्टिव मैनर में हम प्रमोट कर सकते हैं। और जो सदगुरु जग्गी जो हैं उनके द्वारा जो सेव सॉइल कैंपेन चलाया जा रहा है, बोलो वो बहुत ही शानदार है। इसमें लोगों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस फैलनी चाहिए, लीडर्स हैं वो भी पार्टिसिपेट करें, तब जा कर के काम होगा, ठीक है। ये सदगुरु जग्गी का जो प्रोग्राम है इसके बारे में थोड़ा आप पढ़ भी लेना, बहुत हेल्पफुल है ये सॉइल डिग्रेडेशन को रिक्लेम करने के लिए, क्योंकि ये जो अवेयरनेस है ना सॉइल की, इसको फैलाने के लिए सत्ताईस नेशंस में उनका पूरा टारगेट है कि लोगों को, सरकारों को जा जा करके अवेयर करना, ठीक है। तो इस डिस्कशन में यही था। आर्टिकल्स हमारे पास बहुत ज़्यादा थे, एक आर्टिकल बच रहा है आरबीआई वाला, वो मैं कल आपको PDF शेयर करूंगा, तो आप खुद से कर लेना उसको, ठीक है। डिस्कशन यही खत्म है। Thank you very much.